आज का जो हमारा लेक्चर होगा English Grammar का यह lecture number 5 है इससे पहले चार लेक्चर हम English Grammar में Tenses की उपर कर चुके हैं तो अगर आपको वो सारे Tenses सीखने हैं तो आप previous lectures को देख लीजेगा जो आज का जो हमारा lecture number 5 है इसका topic है Present Perfect Continuous Tense तो आज के lecture में Present Perfect Continuous Tense के Sentences को समझेंगे और साथ साथ में इस lecture में हम इसके सारे structure बनाना भी सीखेंगे अच्छा सबसे पहले इसके नाम पे आते हैं Present Perfect Continuous देखें Present का मतलब हमेशा वर्प की first form है ठीके मैं किसी और तरीके से आपको समझा रहा हूँ तो मतलब इसमें वर्प की first form भी होगी Perfect मतलब वर्प की third form इस Tense में वर्प की third form भी आएगी Continuous मतलब fourth form ये फिर ing form तो इस Tense में आपको ये तीनों चीज़ने याद रखेंगे Present मतलब first, third and fourth form अच्छा Present Perfect Continuous को हम Present Progressive Tense कहते हैं Translate करेंगे अब देखें आपने कोई action, कोई काम जिसको आपने past में शुरू किया था Past में मतलब गुजरे वक्त में आपने क्या किया था उसे शुरू किया था, start किया था लेकिन वो अभी भी क्या है, जारी हो Means आपका वो action जो past में start हुआ हो और present में अभी क्या हो, चल रहा हो, जारी हो तो इस किसम के जुमलों को हम present perfect continuous stance में शामिल करते हैं और इसी के structure को follow करते हैं अब यहाँ पर कुछ जुमले में ने लिके हैं इन जुमलों को आप देख लीजिएगा तो आपको बहतर concept किलियर हो जाएगा sentence number one वो दो गंटे से बात कर रहे हैं अब देखें कर रहे हैं मतलब action क्या है हमारा continue है लेकिन हम कैसे पहचान हैं कि यह present perfect continuous में आएगा अब जरा यहाँ time देख लीजिएगा वो दो गंटे से मतलब previous दो गंटे से बात कर रहे हैं action past में start हुआ था और अब क्या है चल रहा हो अगला sentence देख ले मैं सुबा से आपका इंतिजार कर रहा हूँ means अभी भी इंतिजार कर रहा हूँ action मेरा क्या है continue है कब से सुबा से means past में गुजरे वक्त में action आपका start हुआ अभी भी क्या हो चल रहा हो फात्मा जन्वरी से युनिवस्टी में पढ़ा रही है जन्वरी से past से इसने start के लिया था और अभी भी क्या है action continue है असलम कल से पढ़ रहा है कल से और अभी आपका action क्या है continue means past में असलम ने action शुरू किया और अभी भी क्या है continue सुबा से बारिश हो रही है अभी भारिश हो रही लेकर शुरू कब हो इती सुबा से तो यह time का factor है past में action शुरू हुआ और present में क्या है continue है तो इस किसम के जुमले आपको कहीं पर देखें तो आप उन तमाम जुमलों को हमेशा present perfect continuous में बनाईएगा structure शुरू करने से पहले मैं आपको दो जो word है time के लिए इस्तमाल होते है present perfect continuous में वो समझा देता हूँ ताकि आपका concept क्या हो जाए clear हो जाए देखें एक है sense और एक है four अब इस tense में time के लिए हम इन दोनों को use करते हैं अक्सर अब sense हम कब इस्तमाल करेंगे और four कब इस्तमाल करेंगे देखें sense हम point of time के लिए इस्तमाल करते हैं किसके लिए point of time के लिए और four period of time के लिए जो उसका duration होता है period होता है उसके लिए हम four use करते हैं जुमलों में अब यहां पर भी आपको time देखेगा, दो गंटे, सुबा से, जनवरी से, कल से, सुबा से, अब इन, यहां पर जो time दिया गया है, इस time में हम sense यूज़ करें, for यूज़ करें, तो यहां से इस chart से आपका concept क्या हो जाएगा, clear हो जाएगा, चलें, सबसे परें sense की बात करते हैं, देखें, मैंने आप से का का point of time के लिए, अब आपने कोई काम कब से कर रहे हो, कोई time है, nine o'clock, eight o'clock, seven o'clock, ठीक है, तो वहां पर आप time के लिए sense यूज़ करोगे, sense nine o'clock, अगर first June से, second June से, fifth June से, sense first June, मैं Monday से आपका इंतजार कर रहा हूँ, sense Monday, Tuesday, Wednesday, जितने भी days है, August, जितने ही months के नाम है, sense August, sense January, sense June, ठीक है, तो वहां पर sense हम use करेंगे, sense 2010, 2020, sense 1947, तो हम sense लगाते हैं, अच्छा, पांच बज़े से, चार बज़े से, तीन बज़े से, जितने भी time इस किसम के हो, तो वहां पर भी आपके यूज़ करोगे, sense, सुबा से, दुपएर से, इस तरीके से, तो वहां पर भी हम sense यूज़ करेंगे, winter, summer, autumn, fall, बज़पन से, तो वहां पर हम word के अस्तमाल करेंगे, sense, तो इन सारे categories में, time में, तो हम क्या लगाते हैं, sense, अब four कहां यूज़ करेंगे, period of time, तीन गंटे से, चार गंटे से, four, three hours, four, five months, eight months, nine months, four, three decades, decades कहते हैं, दिहाई को, दस साल को, four, five decades, eight decades, अच्छा, पांच दिनों से, आठ दिनों से, दस दिनों से, four, ten days, five days, four centuries से, four centuries, four, four centuries, four, four centuries, बहुत अरसे से, for a long time, तो ये four और sense की usage है, आप इसको याद रखिएगा, इन sentences में अभी ये सब आने वाले हैं, जो मैं आपको structures में बताऊँगा, अब sense और four की usage के बाद, हम instruction number one पे आते हैं, जैसे आपको पता हैं, तीन structure फिलाल डिसकस करने, affirmative, negative और interrogative, सबसे पहले affirmative, इसका structure कैसे बनेगा, subject आएगा, उसके बाद helping और, भेज और have, भेज कहा हैं इस्तमाल करते हैं, have कहा हैं इस्तमाल करते हैं, मैं last lecture में, present perfect tense में समझा चुका हूँ, पिर भी बता जाता हैं आपको, अगर आपके पास subject, he, she, it, कोई भी single noun हो, तो आप हैज इस्तमाल करेंगे, I, you, we, they, एक से ज़्यदा नाम हो, अली एंड अस्लम, तो वहाँ पर आपके इस्तमाल करेंगे, have, subject, helping verb, हैज और have, उसके बाद been लगाते हैं, पिर verb, ing form में, पिर object, object के बाद तो time होता है, यह sense लगाएंगे, पिर four, अगर आपके पास point of time में तो sense लगाएंगे, period of time में तो four लगाएंगे, जो आपको मैं यहाँ पर समझा चुका हूँ, आपके सामने मौजूद हैं, दो गुंटे पेले उनकी बाती शुरूओ, अभी भी क्या है, चल रही है, I have been waiting for you since morning, अब देखें, since morning, for two hours, मैं सुबा से आपका इंतजार कर रहा हूँ, फात्मा हैस बीन, teaching at the university since January, फात्मा जनवरी से युनिरस्टी में पढ़ा रही है, असलम हैस बीन स्टेडियंग सेंस यस्टरड़े, असलम खल से पढ़ रहा है, तो आप देखेंगे तो यह स्ट्रक्चर होगा, subject, helping verb, been, verb, ing form में, object, फिर time के लिए sense or for use करते हैं, तो यह affirmative structure था, यह इन जुम्लों को मैंने translate किया था, अंग्लिश से, अर्दू से इंग्लिश में, अब सुबा से बारिश हो रही है, सुबा से, it has been running since morning, so, it is the affirmative structure, अब चलते हैं आगे, दूसरे structures के तरफ, हमारे पास दूसरा structure होगा, negative का, अब negative के structure कैसे बनता है, हम बताते हैं आपको, सबसे पहले subject आएगा, उसके बाद helping verb has या पिर have, has कहां इस्तवाल करेंगे, have कहां इस्तवाल करेंगे, मैंने आपको affirmative में बता दिया, उसके बाद not आता, ये not है, जो बिल्कुल यहां पर, काट कूट के मैंने इसको लिखा यहां पर, not आएगा पिर, उसके बाद been, been, जो structure में है, फिर verb ing form में यूज़ करेंगे, फिर object, फिर time के लिए sensor for, sensor for कहां है इस्तवाल करते हैं, चार्ट आपके पास महजूद है समझा चुका आपको मैं, तो structure क्या है, subject, helping verb has या have, जो subject होगा, उसके मताब एक यूज़ करेंगे, helping verb, फिर not, been, verb ing form में, object, sensor for, जो time होगा, अब कुछ sentences मैंने यहां पढ़ लेके हैं, आप देख लीज़ेगा, he has not been, working in bank since 2016, लेकिए he subject है, helping verb क्या आगया, has, फिर structure का not, फिर structure का been, फिर work, first form में, ing form, working in bank object, time दिया गया है, 2016, तो उसके साथ क्या आएगा, since 2016, तो यह structure इस तरह, use होता है, I have not been sleeping for three days, I subject to have, helping verb, not, फिर been, structure का, sleeping verb की third form, for three days, three days का क्या استعمال करेंगे, for, आप यहां देख लीज़ेगा, आपको समझ आ जाएगा, she has not been watching TV since Monday, वो Monday से टेलिविजिन नहीं देख रही है, they have not been coming to office since June 2020, वो जून 2020 से office नहीं आ रहे हैं, तो यह negative का structure है, तो negative का structure ऐसे बनता है, इसको देख लीज़े, कोई बात आपको समझ में ना आई हो, तो मैं आपको commit box में समझा देता हूँ, हमारे पास जो last structure है, that is interrogative, interrogative मतलब सवाल या जुमले, question mark, ठीक है, अब इसका structure क्या होगा, इसके structure affirmative से आप क्या करें, बहुत आसान है, affirmative में जो helping और subject के बाद, उसको शुरू में लाएं, और last में question mark लगाएं, जो मैंने यहाँ पर लगाया, नहीं है, तो इस तरह आपका यह interrogative का structure बनेगा, तो affirmative में आप helping और शुरू में लाएं, has और have, पिर subject आगया, पिर been structure का, पिर verb आई इन जी फॉर्म में, object, पिर time, जो sense for use करेंगे हम, तो इसका interrogative यह से बनेगा, पिर से बतायता हूँ, has और have, subject, been, verb आई इन जी फॉर्म में, object, sense for for, और last में, time, अब कुछ जुम्ले में यहाँ पर बनाए हैं, देख लिजेगा अब, has he been working in bank since 2016, अब देखें, he subject रहे 3% तो क्या आगया, has, been structure का है, work first form में, आई इन जी लगाया, fourth form में बन गया, in bank object, और 2016 के साथ, हमने क्या लगाया, sense for for में से, sense लगाया, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो मैं आपको समझा चुका हूँ, क्या वो 2016 से बैंक में काम कर रहा है, have you been going to your college since 2018, क्या आप अपने college 2018 से जा रहे हैं, अब जो कि यू के साथ have क्यों आया, मैं आपको बता है ना, you, we, they, I, A, एक से ज़्यादा नाम हो, तो वहाँ पर हम helping और प्र क्या लगाते हैं, have, जिसको हम auxiliary verb भी बोलते हैं, sense number three, has Kiran been working as a teacher for five months, क्या Kiran पाँच महीने से, बतोर एस्ताद, ये पर टीचर काम कर रही है, for five months, has, third person के साथ helping और भेज आता है, have they been watching the same movie for two days, क्या हो दो दिन से, एक ही movie देख रहे हैं, तो इस किसम के जुमले आपके पास हो, वो सारे interrogative का structure ऐसे बनेगा, और ये सब present perfect continuous में आते हैं, पिर से repeat करता हूं, has he been working in bank since 2016, क्या हो 2016 से bank में काम कर रहा है, action past में start हो, अभी भी क्या है, continue, have you been going to your college since 2018, क्या आप 2018 से अपने college जा रहे हो, 2018 में start हो action, अभी भी क्या है, continue, has Kiran been working as a teacher for five months, क्या Kiran पाँच महीनों से, बतो वरे teacher काम कर रही है, पाँच महीने पहले action start हुई, और अभी भी क्या है, continue, have they been watching the same movie for two days, मतब दो दिन पहले movie क्या हुई, start हुई देख रहे थे, और अभी भी क्या हो, उसे देख रहे हैं, तो यह था present perfect continuous strength, तो इसमें हमने इसकी usage पढ़ी, पिर sensor 4 में differences देखे, पिर affirmative जुम्ले पड़े, उसके बाद negative को discuss किया, और last में interrogative को discuss किया, अगर आपको present perfect continuous में कोई बात समझ में ना आई हो, तो आप comment box में जरूर बताईएगा, तो हम आपको बता देंगे, और बहतर तरीके से मज़ीद समझा देंगे, सो यह simple तरीका था इस टेंट्स को समझने के लिए, हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिएगा संजराणी लिंट्स को, तक आप तक यह lecture हम टाइम पर पहुंचाते रहें, अपना ख्यार रखिएगा,